हाई फ्रेंट्स आज हम उतपम बनाएंगे उसके लिए पहले मिने यहाँ पैन में तीन चमच तेल डाल आए तेल गरम होने के बाद आदा चमच मस्टर्ड सीट्स एक चमच चना डाल डाल के तोड़ा सा फ्राइ कर गेंगे उसके बाद दो मीडियम साइज प्यास को इस तरह काटके डाल रही हूं अब दो हरा मिच पि डाल आए थोड़ा से मिक्स करके थोड़ा सा हल्दी डाल जाल के चैसे फ्राइ करेंगे तोड़ा सा हलदी डाल लिते हैं अब तोड़ा सा फ्राइज करेंगे निऑ nor Child AmbES का नहीं तक ळाच करेंगे ये कलर आने तक फ्राइ करेंगे, ज्यादा फ्राइ होने की जरूरत रहे हैं, बस तोड़ा ही फ्राइ करना है, उसके बाद दोस्य का बैटर में मिक्स कर लेते हैं, हम नार्मल दोस्या बनाते हैं वो वाली बैटर में मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास करे लीव्स है तो वो भी डाल सकते हैं इतरा पूरा डालके अच्छे से मिक्स करेंगे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब आजा चमच नमक डाले आप जितना बैटर लेता है न उसके हिसाब से नमक डालना है अब तोड़ा सा काने वाला शोड़ा डाल रही हूं इस तरह पानी से मिक्स कीजिए अच्चे से मिक्स हो जाएगा अच्चे से मिक्स करना है उसके बाद गर्म पैन में दोस्या की तरह बनाना है पैन अच्चे से गरम होने के बाद तोड़ा से तेल डालके प्यास को इस तरह एक सेड काटना है तेल को प्यास से ही पोरा पैन आने तक ऐसा ही स्प्रेड करना है प्यास से ही करना है अच्चे से दोसा आजाता है ऐसा करेगो तो अब बैटर डालके तोड़ा सा दोसा की तारा बनाएंगे इस तारा स्प्रेड कीजिए आप चाहे तो बड़ा वाला वो था पंबी बना सकते हैं अब तोड़ा सा तेल डालेंगे साइड्स में अब दो तीन मिनिट तक मीडियम फ्ले में ही पका नाए तोड़ा सा कलर चेंज होने तक देखिया आप कलर चेंज हो गए ना आप पलट लेते हैं इस तारा पहले साइड्स को उपर करना है उसके बाद पलटना है दोसरे तारा भी दो तीन मिनिट तक मीडियम फ्ले में ही पका नाए या पिर कलर आने तक पका नाए इस तारा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक पका नाए आप पक चुका है आप निकाल लेते हैं इसे तारा सारी उतपम को बना सकते हैं इसको अचार के साथ का सकते हैं मैंगो पिकल या पिर गोंगुरा पिकल कोई भी पिकल से का सकते हैं को जो पिकल पसंदे उसके साथ कहा सकते हैं इस्पेशले मैंगो पिकल के साथ अच्छा होता है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेर सब्सक्राइब कीजिए अगली वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक टेक एर बाई